दोस्तों, आलस दुनिया का सबसे बड़ा रोग है। आलस ही मनुष्य के शरीर में स्थित उसका सबसे बड़ा शत्रु है। दोस्तों, डॉक्टर आलस को कोई रोग नहीं मानते, परंतु यह सारे रोगों की जड़ है। इसका कारण यह है कि आलसी आदमी किसी कार्य को करने में रुचि नहीं लेता। अंततः इसके कारण उसे अनेक शारीरिक और मानसिक रोग घेर लेते हैं। आलस्य के कारण नींद पूरी ना आना, शरीर में अनेक बीमारियां होना अथवा कुछ दवाइयों के उपयोग के कारण भी आलस्य आ जाता है। इसके अलावा मौसम बदलने की वजह से भी मनुष्य में आलस्य आता है। कभी-कभी किसी कार्य में असफलता होने के कारण भी मनुष्य में आलस आता है। मनुष्य को चाहिए कि वह अपने आलस के कारण का पता लगाकर उसे दूर करे। तो चलिए दोस्तों, आप जानते हैं कि आलस को अपने शरीर से दूर कैसे भगाया जा सकता है। तेज़ तेज़ चलना, गहरी गहरी साँसें लेना, ठंडे पानी से नहाना, फल और सूखा मेवा खाने से आलस दूर होता है। अंगूर, सेब, संतरा, नींबू, केला, गर्म दूध आदि का सेवन करने से भी आलस दूर हो जाता है। गर्म चना, मूंगफली और चाय का उचित मात्रा में उपयोग आलस्य को भगाता है। दूध में चार पांच काली मिर्च, दो लौंग, एक बड़ा इलायची, एक चम्मच पिसी सौंठ, बहुत थोड़ा सा तेज पत्ता और दालचीनी डालकर उबाल लें। हल्का गर्म रह जाने पर उसका उपयोग करें। दोस्तों, इन सब का उपयोग करने से आप आलस्य को अपने शरीर से दूर भगा सकते हैं। धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक अवश्य करें और ऐसे ही अन्य रोगों के बारे में जानने व उनका उपचार करने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जो बिल्कुल फ्री है।